आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि आपको ctet किस प्रकार से क्लियर करना है। हमारा जो है ctet 10 बार, यूपी टेट 5 बार, हरियाणा टेट, यूके टेट और reet लगभग सभी क्वालिफाई है। कुछ ना कुछ तो हमने ऐसा किया होगा जो हमारे सभी टेट बड़ी आसानी से निकल गए। और यकीन मानिए कोई स्पेशल तैयारी नहीं थी, ज़्यादा से ज़्यादा क्या किया, पिछले ईयर के क्वेश्चन पेपर देख लिए गए, उनसे ही निकल गए। तो आपको भी थोड़ा तरीके से चलना है, पॉजिटिव माइंड के साथ जाना है तो बड़ी आसानी से निकल जाए। करना क्या है आपको वो देख लीजिए। आपका जो है थर्टी मार्क्स का आपका सीडीपी आता है, बाल मनोविज्ञान। यदि आप बालक को केंद्र बिंदु मानकर सभी क्वेश्चन करते हो तो यकीन मानिए ट्वेंटी प्लस का बड़ी आसानी से हो जाएगा बिना किसी तैयारी के। लेकिन आपको फोकस बालक पर रखना है, बालक के लिए क्या अच्छा है, क्या उसके फेवर में, बालक के लिए क्या सही रहेगा, केंद्र बिंदु बालक को मानना है, क्या उसके लिए अच्छा है, ये केंद्र बिंदु मानकर आपको सारे क्वेश्चन पढ़ने, तो ट्वेंटी प्लस आप बड़ी आसानी से निकाल सकते हो ctet में। उसके बाद जो है हिंदी आता है आपका थर्टी मार्क्स का, इसको भी आप जो है बड़ी आसानी से कर सकते हो। पैराग्राफ पैराग्राफ वगैरह है, कुछ नहीं है, तो इसमें भी आप ट्वेंटी प्लस ले लीजिए, बड़ी आसानी से आ जाएंगे यदि आप ध्यान से करते हो बिना किसी तैयारी के। यदि आपका जो है बेसिक क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। फिर आता है आपका सिक्सटी मार्क्स का आपका सब्जेक्ट, आप एसएसटी ले लीजिए, मैथ्स ले लीजिए, या आपका जो है सिक्सटी मार्क्स का आपका सब्जेक्ट आता है। मेन ये है, यदि आपका सब्जेक्ट अच्छा है, आपके सब्जेक्ट पे पकड़ है, तो आपका टेट आसानी से निकल जाएगा। हमारा जो सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स और साइंस है, और लगभग सत्रह साल से हम टीचिंग कर रहे हैं मैथमेटिक्स की, तो हमारा जो मैथमेटिक्स है वो थोड़ा ठीक ठाक सही है, तो इसमें फोर्टी प्लस बन जाते हैं बड़ी आराम से। तो आप भी जो है अपने सब्जेक्ट को इतना इतना अच्छा करिए कि फोर्टी प्लस या फोर्टी के आसपास हो जाए, तो ये आपका सब्जेक्ट हो जाएगा। सबसे ज़्यादा फोकस आपको अपने सब्जेक्ट पर रखना है, जितना कम टाइम बचा है उतने में सबसे ज़्यादा टाइम आपको जो है अपने सब्जेक्ट को देना है। एसएसटी ले लीजिए, मैथ्स जो भी है, ये आपका सिक्सटी मार्क्स का ही हो जाएगा। बाकी बचा फिर संस्कृत या इंग्लिश जो भी आपने डाला है, ये भी आपका यदि हल्का फुल्का है तो फिफ्टी प्लस आप बड़ी आसानी से इसमें भी निकाल सकते हो, फिफ्टीन प्लस। तो कितना हो जाएगा आपका ये अस्सी ये हो चुका और पंद्रह ये, और नाइन्टी पे आपका जनरल कैटेगरी का क्वालिफाई।
तो मेन आपका सब्जेक्ट है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या रहती है सी टेट में बच्चों को? टाइम मैनेजमेंट की सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम रहती है, जिसको भी पूछा जाता है टाइम कम पड़ गया। ऐसा कुछ नहीं है, यदि आप पेपर को तरीके से करते हो तो टाइम कम नहीं रहता है, टाइम बहुत है। हमने मैथ साइंस से दिया है, हर बार अच्छे से हो गया, कभी टाइम कम नहीं पड़ा है। तो करना कैसे, हम किस प्रकार से करते हैं वो देख लीजिए। सीडीपी लगाइए थर्टी मार्क्स का, उसके बाद हिंदी लगाइए थर्टी मार्क्स का, अपना सब्जेक्ट कर लीजिए। एसएसटी है तो कुछ नहीं छोड़ना है, कंप्लीट करिए। यदि आपका मैथमेटिक्स वगैरह है तो उसको करिए जितना आप कर सकते हो, और जो हार्ड क्वेश्चन है आपसे नहीं हो पा रहे हैं उनको छोड़ दीजिए। तो ये चार पोर्शन कर चुके आप थर्टी थर्टी मार्क्स के। सीडीपी हो गया, हिंदी हो गया, मैथ और साइंस या एसएसटी कुछ भी ले लीजिए। चार पोर्शन आप कर चुके वन ट्वेंटी मार्क्स के। इतना करने के बाद आपको जो है गोले भर लेने हैं। इतना कर लेने के बाद आपको गोले भर लेने हैं। उसके बाद आपको सबसे ज़्यादा टाइम इस सब्जेक्ट को देना है, क्योंकि ज़्यादातर बच्चों का ये सब्जेक्ट वीक रहता है, और जो सब्जेक्ट वीक है <coughs> सॉरी सबसे ज़्यादा टाइम आपको उसी सब्जेक्ट को देना है। यदि आप इस सब्जेक्ट को ध्यान से पढ़ते हो तो इसमें फिफ्टी प्लस आप बड़ी आसानी से निकाल सकते हो। इसको सबसे ज़्यादा टाइम आपको इसी को देना है, बचाओ। इसको करने के बाद थर्टी मार्क्स का इसके गोले भर लीजिए। फिर बाकी जो टाइम बचा उन क्वेश्चन को दीजिए जो आपके रुके हुए मैथ साइंस के जो हार्ड क्वेश्चन है आपसे नहीं निकले, उनको टाइम दीजिए। निकलते हैं जब सही, नहीं निकलते हैं जब सही, बाकी उनका भी आपको गोला भर देना है। तो यदि आप इन कुछ बातों का ध्यान रखते हो तो आपका टेट बड़ी आसानी से निकल जाएगा। बाकी आप हमारे से जुड़े रहिए, कुछ ना कुछ ट्रिक आपको मिलती रहेगी जो आपका टेट निकालने में काफ़ी हेल्प करेगी। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। धन्यवाद।